दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से जो energy meter होते हैं उसको टेस्ट किया जाता है कि जो energy meter है वो सही है कि नहीं, सेम लोड पर और सेम टाइम पर वो बराबर यूनिट को कंज्यूम कर रहे हैं या नहीं, ये इसमें टेस्ट किया जाता है। तो ये testing बोर्ड है, यहाँ पर हम जो energy meter है उनको लगाया जाता है और उसके बाद टेस्ट किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर ये हमारे digital energy meter हैं और इनको हमें टेस्ट करना है। तो उनके टेस्ट करने के लिए हमने एक हज़ार वाट का जो हेलोजन लाइट होती है उसको यहाँ पर लगाया है। तो इसी लाइट से हमारे सारे मीटर चेक होंगे। तो देखिए जो मीटर है वो इस प्रकार से है। तो इसके लिए हमें ऊपर का जो कवर है उसको खोलना होता है और कवर को खोलने के बाद ये वाले देखना, ये जो कनेक्शन होते हैं इसके, तो पहला पॉइंट है इसमें इनपुट का फेस होगा और दूसरा पॉइंट है उसमें हमारा इनपुट का न्यूट्रल होगा और तीसरा पॉइंट है उसमें इनपुट जो आउटपुट है उसका न्यूट्रल होगा और चौथे पॉइंट पे हमारा फेस होगा आउटपुट का। तो इस प्रकार से जो सर्किट डायग्राम है वो energy meter के ऊपर भी बना होता है। तो जो न्यूट्रल होते हैं आपस में शॉर्ट होते हैं बीच में मल्ट जो हमारा energy meter है उसमें। तो देखिए इसी प्रकार से जो हमारा बोर्ड है उसमें भी वायर निकले हुए हैं। तो पहला वायर कनेक्ट करेंगे हम फेस में, पहले पॉइंट में energy meter के, और दूसरा करेंगे हम energy meter के दूसरे पॉइंट में जो कि न्यूट्रल होगा। और ये दोनों न्यूट्रल हैं वो आपस में शॉर्ट होते हैं हमारे जो energy meter है उसमें। तो देखिए यहाँ पर हमारे शॉर्ट दिखाई देगा, तो अंदर से शॉर्ट होते हैं। और जो लास्ट वाला चौथा पॉइंट होगा वो हमारा आउटपुट का फेस होगा। ये आउटपुट में जो कनेक्ट निकलती है, सप्लाई निकलती है, उसका यहाँ पर फेस कनेक्ट करेंगे चौथे नंबर पर। तो इसी प्रकार से हमें इसके कनेक्शन को करना है। तो आगे हम आपको बताएंगे कि इस बोर्ड में कैसे कनेक्शन है जिससे एक ही लाइट से सारे हमारे मीटर हैं वो चेक हो जाते हैं। तो देखिए मीटर को कनेक्ट करने के लिए हमने यहाँ पर देखेंगे तो पहला पॉइंट है उसको हम कनेक्ट कर देंगे फेस में, और जो दूसरा पॉइंट है, दूसरा वायर निकला हुआ है हमारा इस बोर्ड से, तो दूसरे पॉइंट को हम कनेक्ट कर देंगे हमारे सेकंड पॉइंट पर, जो हमारा energy meter का दूसरा पॉइंट है उस पर कनेक्ट कर देंगे। और थर्ड नंबर जो वायर है उसको थर्ड नंबर पॉइंट है जो energy meter का, जो कि न्यूट्रल है आउटपुट का, उसको यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। और लास्ट में जो हमारा वायर बचेगा उसको हम energy meter के लास्ट वाले पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे, जो हमारा आउटपुट का फेस होगा। तो इसी प्रकार से हमारे सारे जो energy meter हैं उनके कनेक्शन को करना है और इस प्रकार से वहाँ पर हैंग कर देना है। यहाँ पर स्क्रू लगा हुआ है उसमें हम इसको हैंग कर देते हैं। तो देखना इस प्रकार से हम पहले जो कवर है, जो एक नट लगा होता है उसको खोल लेते हैं और उसको खोलने के बाद जो हमारे अंदर वाले स्क्रू होते हैं उन्हें हमें खोलना होता है। तो देखिए ये स्क्रू है वो हमें खोल लेना होता है। तो अभी हम क्या करेंगे, एक नीचे वाला जो स्क्रू है एक ही एक खोलेंगे क्योंकि अभी हमें सिर्फ टेस्ट करना है। अगर आप कभी भी मल जो मीटर है energy meter कहीं पर लगाते हैं तो आपको दोनों स्क्रू से टाइट करना होगा वायर को, इतना छीलें कि आपका दोनों वायर से कनेक्ट हो जाए, जिससे जो अच्छा टाइट रहेगा तो जो हमारा energy meter है वो सही से वर्क करेगा, नहीं तो अगर लूज़ कनेक्शन रह जाएगा तो ये पूरी तरह से जल जाएगा, ख़राब हो जाएगा स्पार्किंग होने से। तो देखिए इस प्रकार से हमने पहले पॉइंट में फेस और दूसरे में न्यूट्रल और तीसरे में भी हमने न्यूट्रल को कनेक्ट कर दिया है आउटपुट के, और चौथे में इसको फेस को कनेक्ट कर दिया है। तो इसी प्रकार से हमें सारे मीटर्स हैं उनको लगा लेना होगा। तो देखिए हमने इतने मीटर्स को लगा लिया है और यहाँ पर हमें लास्ट मीटर है वो लगाना है। तो देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट है उसमें हमने फेस कनेक्ट कर दिया है, यहाँ पर जो इनपुट फेस आ रही है इस मीटर की, और उसके बाद जो दूसरा पॉइंट है इसको हमने जो हमारा मीटर है उसके दूसरे पॉइंट पर कनेक्ट कर दिया है जो इनपुट का न्यूट्रल है। और इसके बाद जो तीसरा वायर है उसको हमने कनेक्ट कर दिया है मल्टीमीटर जो energy meter है उसके तीसरे पॉइंट पर जो आउटपुट का न्यूट्रल होगा। और चौथा पॉइंट है उसको हमें कनेक्ट कर देना होगा चौथे पॉइंट से जो हमारा आउटपुट का फेस है। और यहाँ से जो आउटपुट का न्यूट्रल फेस जाएगा वो हमारा कनेक्ट होगा इस सॉकेट में जहाँ पर हमने लोड को कनेक्ट करना है। तो देखिए इस प्रकार से ये कनेक्शन होने के बाद अब हमारा जो मल्टी जो energy meter है ये हमारा मेन energy meter है। तो इसके द्वारा जितनी यूनिट ये कंज्यूम करेगा उतनी यूनिट हमें ये वाले मीटर को भी कंज्यूम करनी चाहिए, तब भी हमारे जो मीटर हैं वो सही माने जाएँगे। अगर कोई भी मीटर गड़बड़ होता है, कोई भी थोड़ा पॉइंट का भी गड़बड़ होता है, तब भी ये वो मीटर सही नहीं होता है, वो हमें उसको हटा देना होता है, उसको हम किसी के यहाँ नहीं लगा सकते हैं। तो देखिए हमने सारे मीटर्स को लगा लिया है और सारे मीटर्स को लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे इसको पहले, और देखिए यहाँ पर ये लोड है हमारा, लोड कनेक्ट कर दिया है। तो लोड अभी हम ऑन नहीं करेंगे, सबसे पहले जो जितने भी energy meter हैं सबकी सप्लाई को ऑन कर देंगे। और ऑन करने के बाद जितना सब में हम उसको देखेंगे कि अभी इससे पहले इसमें कितनी यूनिट है, कितना यूनिट है, तो सभी यूनिट्स को, सभी मीटर्स की जो यूनिट है कितनी है तो उसको हम एक पेपर पर नोट कर लेंगे और जो हमारा मेन मीटर है उसका भी कर लेंगे। तो हमारे जब भी हम लोड कनेक्ट करेंगे, जितने टाइम के लिए करेंगे करेंगे तो उतने टाइम तक हमारा सेम यूनिट कंज्यूम होना चाहिए सभी मीटर्स में। तो देखिए हमने सभी मीटर की जो अभी यूनिट थी उसको नोट कर लिया है एक पेपर पर, और इसके बाद अब हम इसका लोड है वो कनेक्ट कर देंगे। तो देख लिया ना, लोड हमने कनेक्ट कर दिया है और लोड को कनेक्ट करने के बाद अब हम कुछ टाइम बाद उन मीटर्स को चेक करेंगे कि सभी मीटर्स में बराबर यूनिट कंज्यूम हुई है या नहीं हुई है। तो देखिए जब तक ये लोड कनेक्ट रहता है उसके बाद हम आपको बता देते हैं कि किस प्रकार से जो हमारा बोर्ड है उसमें जो वायर निकाले हैं उसके इंटरनली कनेक्शन हमने कैसे किए हैं जिससे एक ही लोड से हमारे सारे मीटर चेक हो जाते हैं। तो देखिए, जो सबसे पहले जो हमारा मेन मीटर लगा हुआ है जिससे हमें सब मीटर को चेक करना है, तो उसमें से जो आउटपुट में न्यूट्रल फेस निकलेगा तो उसको हमने कनेक्ट किया है जो हमने मीटर पहला मीटर लगाया था उसके इनपुट में, उसका आउटपुट का इसके इनपुट में कनेक्ट कर देंगे। और फिर इसके बाद जो हमने पहला मीटर लगाया था उसके आउटपुट में जो न्यूट्रल फेस जा रहा था तो उसको हम कनेक्ट कर देंगे हमारा जो दूसरा मीटर लगाया हमने उसके इनपुट में। तो इसी प्रकार से हमारे जो इसकी पहले मीटर की आउटपुट निकलेगी उसको हम दूसरे मीटर के इनपुट में कनेक्ट करेंगे और फिर दूसरे मीटर की जो इन आउटपुट निकलेगी उसको तीसरे मीटर के इनपुट में कनेक्ट करेंगे। तो इसी प्रकार से हमने सारे मीटर्स को वहाँ पर कनेक्ट कर दिया है बोर्ड में। और उसके बाद जो हमारा लास्ट मीटर था उसमें जो न्यूट्रल फेस निकल रहे थे तो उसको हमने एक सॉकेट में दिया था और उस सॉकेट से हमने लोड को कनेक्ट कर दिया था, जो हमने लाइट को लगाया है उसको वहाँ पर उस सॉकेट में लगा दिया था, जिससे बराबर लोड सभी मीटर्स पर आएगा तो और बराबर यूनिट को कंज्यूम करेंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पर दो घंटे बाद जब दो घंटे चल गए उसके बाद मीटर को चेक करेंगे तो देखना यहाँ पर जो हमारी यूनिट आ रही है वो हमारे दो यूनिट के करीब आ रही है। तो हमें अब ये चेक करना है, इसमें हमने पॉइंट को भी नोट किया था क्योंकि सभी मीटर्स में पहले पॉइंट थे, तो सभी को हमें क्या करना है, दोबारा आपको हम नोट करके दिखाते हैं एक पेपर पर कि पहले यूनिट क्या थी और दूसरी यूनिट जो हमने ली है, फाइनल रीडिंग जो ली है वो क्या थी। तो देखिए, हमने यहाँ पर सभी को नोट्स कर लिया है और जो हमारा मेन मीटर है उसकी भी यूनिट को हमने नोट कर दिया है ऊपर की साइड। तो देखेंगे जब आप इसमें देखेंगे तो ये हमारा जो है मेन मीटर है, तो इसकी रीडिंग देखना यहाँ पर अभी 93 है लास्ट में, और उसमें हमने नोट कर रखी थी तब 91 थी। तो यहाँ पर इतना फ़र्क होना चाहिए हमारे सभी मीटर्स में। तो जब आप देखेंगे तो ये जो मीटर लगे हुए हैं सब में आपको बराबर फ़र्क नज़र आएगा, सेम फ़र्क नज़र आएगा। जो हमारी पहली रीडिंग थी, फर्स्ट रीडिंग, इनिशियल रीडिंग थी, और जो फाइनल रीडिंग है उसमें हमारा सेम फ़र्क दिखेगा। जैसे ही आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसका मतलब है जो हमारे सारे मीटर हैं वो सही हैं।